कि ये जो ग्राउंड अभी नया बन रहा है ये करीब साढ़े चार करोड़ का प्रोजेक्ट है जो हम डोनेशन कलेक्ट करके कर रहे हैं।
सुबह मैंने Keral टीम से बातचीत की तो उन्होंने यहाँ की ग्राउंड्स और हॉस्पिटैलिटी की काफ़ी तारीफ़ की और, और उन्होंने ये बताया कि यहाँ के ग्राउंड्स काफ़ी अच्छे हैं और उन्होंने जो अभी नया ग्राउंड बन रहा है उसे, उसे फीफा स्टैंडर्ड का बताया।
हम लोग ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन को रिक्वेस्ट किया कि हमारे यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर है, आप ये थर्ड डिवीजन I-league हम हमारे यहाँ पे आप होस्ट करने का अनुमति दे।
ग्राउंड्स में काफ़ी खर्चे लगते हैं, इतना बड़ा टूर्नामेंट आप लोग करा रहे हैं, काफ़ी सारे खर्चे लगते हैं, आप लोगों की फंडिंग कैसे होती है?
या अंडर थर्टीन अभी अंडर फिफ्टीन टीम कोलकाता जाने वाले खेलने के लिए हमारे, तो ये लोगों को ये बड़ा मैच देखने से एक मोटिवेशन मिलता है कि
छत्तीसगढ़ में RKM Football Academy का फुटबॉल में डंका बजता है, लेकिन इस बार पांच मैचों में केवल आप लोगों ने एक ही मैच जीता I-league third division में। हार की क्या बड़ी वजह मानते हैं?
बाकी पूरे टीमें जो चारों टीमें हैं पूरे पूरे भारत के बच्चे उसमें हैं। हमारे छत्तीसगढ़ की जो RKM Football Academy में सिर्फ हमारे ही छत्तीसगढ़ के बच्चे, दूसरे कोई भी बच्चे नहीं। ये हमारा प्लस पॉइंट है।
abujhmad के, के बच्चों के बारे में कहा जाता है कि उनमें काफ़ी पोटेंशियल है और शारीरिक रूप से भी वो काफ़ी स्ट्रांग रहते हैं, उन लोगों को आप लोग कैसे तराशते हैं? आप
छत्तीसगढ़ में नारायणपुर और Narayanpur football RKM football academy एकदम टॉप लेवल में आज के डेट में। अभी कोई भी डिस्ट्रिक्ट इससे ऊपर नहीं गया है अभी तक तो मैं जैसे देख रहा हूँ। और छत्तीसगढ़ के फुटबॉल संघ और ऑल इंडिया फुटबॉल संघ की पूरी नज़र RKM Football Academy और छत्तीसगढ़ में इस संस्था को देख, देखा जा रहा है।
नमस्कार, मैं पुष्पेंद्र सिंह ठाकुर, Bastar Varta देखना शुरू कर चुके हैं आप। भारत में फुटबॉल में इस वक्त I-leaguethirddivision के मैचेस चल रहे हैं। पूरे भारत में पांच जगहों पर इस वक्त I-leaguethirddivision के मैचेस चल रहे हैं। उसमें एक जगह छत्तीसगढ़ का नारायणपुर में भी यह मैचेस आयोजित हो रहे हैं। नारायणपुर RKM को मेज़बानी का अवसर मिला हुआ है। हमारे साथ ऑर्गेनाइजर्स मौजूद हैं, इनसे बातचीत करते हैं। सर, आपको I league third division organise करने का अवसर मिला है, बाहर की स्टेट की टीमें आई है, हॉस्पिटैलिटी के लिए क्या कुछ व्यवस्थाएं आप लोगों ने की है?
देखिए, हमारे आश्रम में तो हम गेस्ट हाउस जो है वो गेस्ट हाउस हमने उनको दिखाया था। उनको हमारे नारायणपुर के भी जितने भी होटल्स हैं वो सारे होटल्स के कॉल मैंने ये मोबाइल नंबर, उनका कॉन्टैक्ट नंबर हमने भेज दिया था कि आप लोग अपने नारायणपुर में भी होटल कांटेक्ट करो और हमारे आश्रम में अगर रुकना चाहते हो तो आश्रम में रुक सकते हो, तो उसके लिए भी आपको जैसा सुविधा हम हमारे पास है वो सुविधा हम प्रदान कर सकते हैं। तो उनके यहाँ से दो टीम वाले अलग-अलग पहले ही वो लोग आके आश्रम में एक जन देख के एक गेस्ट हाउस बुक कर लिए कि इसमें हम रहेंगे। फिर दूसरा एक जन आए थे, वो लोग आके नारायणपुर में एक होटल बुक कर लिए कि हम लोग वहाँ पे रहेंगे। ऐसा करके चार टीम बाहर से आए हैं और आश्रम का एक टीम जो RKM Football Academy वो यहाँ पे हमारे आश्रम में रहे। तो टोटल तीन टीम हम लोग बाहर के आश्रम में रखे थे, एक टीम बाहर ही रुका था।
काफ़ी सारे दर्शक I league third division tournament के बारे में नहीं जानते, तो उन्हें बताइएगा कि किस स्टैंडर्ड का फुटबॉल टूर्नामेंट होता है ये।
ये एक्चुअली हर साल क्या होता था, हर स्टेट का जो स्टेट लीग चैम्पियनशिप होता है, स्टेट लीग चैम्पियनशिप में जो स्टेट में चैम्पियन बनते वो directly second division I league खेलते थे। पिछले साल हम लोग चैम्पियन हुए थे और हम लोग सेकंड डिवीजन I-league खेले भी है। उसमें हमने चेन्नई एफसी, बेंगलुरु एफसी को यहाँ पे, हमारे यहाँ पे बेंगलुरु एफसी को हमने हराया है, ऐसे मैचेस हमने खेले हैं। इस साल क्या हुआ कि टीम्स ज़्यादा हो गए, ये जो प्रचार प्रसार होने के कारण सभी स्टेट से टूर्नामेंट खेले गए और हर स्टेट से दो दो टीम इस बार क्वालिफाई कराए। तो इससे क्या हो गया, टीम बढ़ गए। तो टीम बढ़ जाने के कारण सेकंड डिवीज़न I-league खेलने में असुविधा हो रहा था ज़्यादा टीम के कारण, क्योंकि सेकंड डिवीज़न में क्या होता है, होम अवे खेल खेलते हैं, तो एक टीम को अपने ग्राउंड ग्राउंड में खेलना होता है, एक दूसरे के ग्राउंड में जाना होता है। तो ऐसे खेलने जाएंगे तो बहुत बड़ा हो जाएगा। इसलिए उन्होंने क्या किया, I-league third division शुरू कर दिया इस साल, जिसमें 25 टीम को 5 जोन में बांट दिया और उसमें 5 टीम हमारे यहाँ पे आए, 5 टीम गोवा में गए, 5 टीम दिल्ली में खेले, ऐसे करके 5 जगह पे उन्होंने ये कर दिया है। तो वो 5 जगह से 5 टीम क्वालिफाई करके अभी शीर्ष पे आ गए हैं। जैसे हमारे यहाँ से Keral क्वालिफाई किया है, वैसे ही कोई गोवा से एक, एक जन एक गोवा का टीम क्वालिफाई किया है, ऐसे कलकत्ता का एक टीम भी क्वालिफाई किया है, एक दिल्ली का टीम, एक नॉर्थ ईस्ट का कोई टीम क्वालिफाई किया है, ऐसे 5 टीम फिर से क्वालिफाई किया है। वो लोग अभी जा रहे हैं बीस तारीख से बाईस तारीख से I-league सेकेंड डिवीज़न के लिए फिर से एक क्वालिफिकेशन राउंड होगा, जिसमें ये 5 टीम आपस में खेलेंगे और खेलने के बाद इसमें से 3 team second division I-league में जाएंगे। तो अभी Keral यहाँ से क्वालिफाई किया है, तो Keral जा रहा है गोवा, वहाँ पे 22 दिसंबर से लेकर 30 दिसंबर तक एक टूर्नामेंट खेलेंगे। उसमें जो टॉप करेंगे वो टॉप 3 टीम को सेकंड डिवीज़न I-league में खिलाया जाएगा।
सुबह मैंने Keral टीम से बातचीत की तो उन्होंने यहाँ की ग्राउंड्स और हॉस्पिटैलिटी की काफ़ी तारीफ की और पूरे Chhattisgarh में केवल नारायणपुर में ही यह मैच हो रहे हैं, तो काफ़ी बड़ी बात है नारायणपुर के लिए। और उन्होंने ये बताया कि यहाँ के ग्राउंड्स काफ़ी अच्छे हैं और उन्होंने जो अभी नया ग्राउंड बन रहा है उसे, उसे फीफा स्टैंडर्ड का बताया। क्या कुछ कहेंगे आप?
हाँ, हम लोग देखिए हमारे बच्चों को सब प्रकार की सुविधा प्रदान करने की हम कोशिश कर रहे हैं। हालांकि ये जो ग्राउंड अभी नया बन रहा है ये करीब 4.5 करोड़ का प्रोजेक्ट है, जो हम डोनेशन कलेक्ट करके कर रहे हैं। तो डोनेशन के लिए हमने बहुत जगह अप्लाई भी किया है, अपील भी की है, कुछ कुछ पैसे पैसे लोग भेजने भेजेंगे बोले हैं, अभी तक हमको ज़्यादा पैसा कुछ मिला नहीं है। हालांकि हम आश्रम के पैसे खर्च करके इसको बनाने की कोशिश कर रहे हैं। ये सारे के पीछे उद्देश्य है कि हमारे बच्चों को दोनों टाइप का खेल का ये मिले। एक तो बरसात के दिनों में ये ग्राउंड जो है घास का ग्राउंड ख़राब हो जाता है, तो इसको रेस्ट देने के लिए और उसमें खेल सकते हैं। दूसरा है, हम लोग जब पिछले साल जैसे I league second division qualify किए थे, हम लोग बैंगलोर जब खेलने गए तो हमारा पहला मैच वहाँ पे बैंगलोर यूनाइटेड एफसी के साथ था और उसमें हम लोग 4 गोल से हार गए थे पहले मैच।
हारने का कारण यह था कि टर्फ ग्राउंड में हमको खेलना पड़ा ऐसे वाले, और उसमें खेलने का हमारे बच्चों का कोई आदत नहीं था। तो पहले मैच में इतना बॉल फास्ट भाग रहा है कि बॉल पकड़ नहीं पा रहे, उस माने ये आर्टिफिशियल टर्फ में खेलना बहुत मुश्किल होता है। तभी हमने सोच लिया था कि आर्टिफिशियल टर्फ हमको बनाना है ताकि हमारे बच्चे दोनों ग्राउंड में खेल के प्रैक्टिस करें, कभी हमको बाहर जाके ऐसे टर्फ ग्राउंड में खेलना पड़े तो भी बच्चों को कोई असुविधा ना हो। तो ये हमारा उद्देश्य है। साथ में रनिंग ट्रैक भी बना रहे, जो बच्चों एथलेटिक्स करते हैं उनके लिए रनिंग ट्रैक भी बन रहा है।
ग्राउंड्स में काफ़ी खर्चे लगते हैं, इतना बड़ा टूर्नामेंट आप लोग करा रहे हैं, काफ़ी सारे खर्चे लगते हैं, आप लोगों की फंडिंग कैसे होती है?
मेनली डोनेशन, मेनली डोनेशन हम कलेक्ट करते हैं, भक्त लोग जो है या फिर कोई कॉरपोरेट जो सी एस आर फंड से कुछ हमको डोनेट करते हैं। और जैसे भिलाई स्टील प्लांट हमको बहुत सहयोग करते हैं खेल के लिए, विशेष करके भिलाई स्टील प्लांट जैसे हमारे यहाँ पे सेल खेल मेला कराते हैं, उसी प्रकार हमारे RKM football academy के लिए भी वो लोग सहयोग कर रहे हैं। जो हमारे ये टूर्नामेंट करा रहे हैं उसमें उनका बहुत बड़ा योगदान है, आर्थिक सहयोग वो लोग करते हैं।
अंतिम सवाल, काफ़ी सारे बच्चे बाहर के स्टेट की टीमें आ रही है, उनको देख रहे हैं तो काफ़ी मोटिवेशन उनको मिलता है, क्या कुछ कहेंगे?
यस यस, यही मेन उद्देश्य है हमारा। हम लोग ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन को रिक्वेस्ट किया कि हमारे यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर है, आप ये थर्ड डिवीजन I-league हम हमारे यहाँ पे आप होस्ट करने का अनुमति दे। तो उन्होंने पहले एक जन ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के एक जन ऑफिसर को भेजे कि वहाँ पे हो सकता है कि एक बार जाके इंस्पेक्शन करके देख के आओ। तो वो आके देख के वो खुश हो गए, बोले हाँ हम अलाउ करते। तो उन्होंने अलाउ किया। हमारा उद्देश्य है कि ये बच्चे लोग अभी आज I-league Third Division अगर हमारे टीम को बाहर जाके खेलना पड़ता, हम लोग खेल लेते, पैसा खर्च करके भी रह लेते कहीं पे, लेकिन ये बाकी बच्चे देख नहीं पाते मैच। अभी जो बाकी बच्चे जो अंडर सिक्स सेवन माने छोटे छोटे बच्चे जो खेल रहे हैं या अंडर थर्टीन, अभी अंडर फिफ्टीन टीम कोलकाता जाने वाले खेलने के लिए हमारे, तो ये लोगों को ये बड़ा मैच देखने से एक मोटिवेशन मिलता है कि हमको भी आगे जाके ऐसा खेलना है। तो वो एक मोटिवेशन इनको मिले और उनको एकदम डायरेक्ट माने मैच देखने को मिले, उसका एक्सपीरियंस अलग होता है डायरेक्ट मैच देखने का। उसी उद्देश्य से ये टूर्नामेंट हमने यहाँ पे ऑर्गेनाइज़ किया।
Okay, thank you. RKM football academy के कोऑर्डिनेटर भी मौजूद हैं, इनसे बातचीत करते हैं। छत्तीसगढ़ में RKM Football Academy का फुटबॉल में डंका बजता है, लेकिन इस बार पांच मैचों में केवल आप लोगों ने एक ही मैच जीता I-league Third Division में। हार की क्या बड़ी वजह मानते हैं?
हार की बड़ी वजह मेरे को कुछ दिख नहीं रहा है, मगर बड़ी-बड़ी टीमें हैं, बड़ी-बड़ी टीमों से खेले हैं हम लोग। और हम लोग इस बार सबसे बड़ा हमारा ये है कि हमारे बच्चे, छत्तीसगढ़ के बच्चे इस टीम में हैं, बाकी पूरे टीमें जो चारों टीमें हैं पूरे पूरे भारत के बच्चे उसमें हैं। हमारे छत्तीसगढ़ की जो RKM Football Academy में सिर्फ हमारे ही छत्तीसगढ़ के बच्चे, दूसरे कोई भी बच्चे नहीं। ये हमारा प्लस पॉइंट है इस टूर्नामेंट में, इसलिए भी हो सकता है अगले साल और अच्छा खेलेंगे ये हमको तो उम्मीद है, और अच्छे ही खेलेंगे हम लोग, अच्छे ही खेले हैं, बहुत गंदे तरीके से हारे नहीं हैं कोई भी टूर्न, कोई भी मैच, बहुत अच्छा खेले हैं हम लोग।
अ, पिछले साल I-league सेकेंड डिवीजन के मुकाबले इस ग्राउंड पर हुए थे और इस साल I-league Third Division के मुकाबले हो रहे हैं। आगे भी कुछ बड़े टूर्नामेंट्स क्या यहाँ पे होने हैं इस ग्राउंड में, और क्या आगे आप लोगों के प्लान्स हैं?
एक बहुत बड़ा टूर्नामेंट होने वाला, अभी मैं उसके बारे में नहीं बोलूँगा, पर वेट एंड वॉच, वो बहुत अच्छा टूर्नामेंट होगा पूरे छत्तीसगढ़ के लिए और पूरे भारत के लिए एक बड़ा पॉइंट बनेगा नारायणपुर फुटबॉल एकेडमी का जो ग्राउंड है।
पूरे छत्तीसगढ़ में केवल नारायणपुर में इस वक्त यह टूर्नामेंट आयोजित हो रहा है। आप लोग ग्राउंड्स के लिए कितनी मेहनत करते हैं? प्लेयर्स स्टेट में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहता है, कैसे इनकी प्रैक्टिस कराते हैं, डाइट कैसे रहता है इनका?
ग्राउंड के बारे में बोलें तो हमारे दो तीन जो स्पोर्ट्स टीचर हैं, हनुमंत राव, लोचन, ये सब दिन भर मैं सवेरे अभी ये टूर्नामेंट में ये लोग साढ़े चार पाँच बजे यहाँ आ जाते थे। हमको, हम भी ऑफिशियल हैं, हम लोग साढ़े छः, छः तक पहुँचते थे, मगर इन लोगों को ग्राउंड को देखना, रात भर लाइनिंग कराना इस जगह में। और आप डाइट के बारे में पूछे, डाइट बहुत अच्छा इन बच्चों को दिया जा रहा है। हमारे जो बड़े स्वामी जी हुआ, हमारे RKM football academy के सेक्रेटरी हुआ, ये पूरा ध्यान देते हैं डाइट के ऊपर। और बहुत जल्दी हमारा एक बहुत अच्छा जिम वुम भी तैयार हो रहा है, वो भी तैयार होगा। सब तरह से हम लोग एक बड़ा फोकस करेंगे अगले टूर्नामेंट में RKM football academy.
आपने बताया कि इस बार I-league Third Division में लोकल्स प्लेयर ज़्यादा थे, क्या किस रीज़न के ज़्यादा हैं? क्या abujhmad इलाके के ज़्यादा बच्चे हैं?
हाँ, abujhmad के ही बच्चे हैं जो हमारे स्कूल से पढ़ के पास हुए वो बच्चे हैं, और स्टेट के अलग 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 जिलों से हैं लड़के, और जो टॉप लेवल के बच्चे हैं उन्हीं वही खेल रहे हैं और बहुत अच्छा है, इनका रिजल्ट बहुत अच्छा आगे दिखाई देगा। ये तो स्टार्टिंग है, वेट एंड वॉच बहुत अच्छा होगा।
abujhmad के, के बच्चों के बारे में कहा जाता है कि उनमें काफ़ी पोटेंशियल है और शारीरिक रूप से भी वो काफ़ी स्ट्रांग रहते हैं, उन लोगों को आप लोग कैसे तराशते हैं?
बस हम लोग ट्रायल लेते हैं सबका, हमारे कोच लोग पहले लेते हैं, फिर बड़े जो कोच आए रंजन चौधरी जी वो देखते हैं, महाराज लोग भी देखते हैं, उसमें से फिर चूज होता है। एक जन के हाथ में नहीं है, पूरे की नज़र पूरे बच्चों में है, सब सेलेक्ट करके उसको एक अच्छी टीम ये करते हैं हम लोग।
आप लोग थर्ड डिवीज़न के मुकाबले चल रहे हैं, कितनी मेहनत लगती है इस आयोजन में?
बहुत मेहनत, और ये हमको होस्ट करने के लिए मिला। अभी भी मेरे को लग नहीं रहा है कि ये टूर्नामेंट हो गया। एक तारीख से ये टूर्नामेंट हुआ, मगर दो महीने से हम लोग तैयारी कर रहे हैं, और जबकि पांचों टीमें यहाँ रुकी हुई थी, चारों टीमें, तो हम लोग को बहुत प्रेशर था सब चीज़ों में देखना, उनका खाने का व्यवस्था, रहने की व्यवस्था। और कुछ लोग तो ऐसे उनके साथ डेपुट थे, वो लोग दिन रात मेहनत किए चारों जगह, चारों जगह दो दो टी हमारे स्टाफ थे जो स्पोर्ट्स के, वो पूरा उनको मैनेज करते थे टीमों को।
आप छत्तीसगढ़ में फुटबॉल या फिर नारायणपुर में फुटबॉल का माहौल कैसा देखते हैं और RKM Football Academy का भविष्य कहाँ तक देखते हैं आप?
छत्तीसगढ़ में नारायणपुर और Narayanpur football RKM football academy एकदम टॉप लेवल में आज के डेट में।
अभी कोई भी डिस्ट्रिक्ट इससे ऊपर नहीं गया है अभी तक तो मैं जैसे देख रहा हूँ। और छत्तीसगढ़ के फुटबॉल संघ और ऑल इंडिया फुटबॉल संघ की पूरी नज़र RKM football academy और छत्तीसगढ़ में इस संस्था को देख, देखा जा रहा है।
केरला टीम से मैंने सुबह बातचीत की तो उन्होंने ग्राउंड्स की काफ़ी तारीफ़ की, यहाँ की हॉस्पिटैलिटी की तारीफ़ की। उन्होंने ये कहा कि जैसे ही हम लोग आए बढ़िया स्वागत किया गया, लगातार बच्चे जब हम गोल्स कर रहे थे तो तालियां क्लैपिंग कर रहे थे, ऐसा कह रहे थे। क्या कुछ कहेंगे आप?
देख, देखिए, एक स्पोर्ट्समैन स्पिरिट के हिसाब से यहाँ के बच्चे, जबकि लड़कियाँ सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट करके, आप भी देखे होंगे बहुत ज़्यादा उन लोगों में इंटरेस्ट है, मगर उन लोग शुरू से इसको देख रहे हैं और उन्होंने पूरे पब्लिक नारायणपुर के हर जगह से पब्लिक आके हम लोग को सपोर्ट किया है इस टूर्नामेंट में।
ओके, थैंक यू. तो ये थे RKM football academy के कोऑर्डिनेटर एवं महाराज जी से हमने बातचीत की। छत्तीसगढ़ में केवल नारायणपुर में ही I-leaguethirddivision के मैचेस होते हैं, ये नारायणपुर के लिए भी काफ़ी बड़ी बात है। लगातार हम बड़े इवेंट्स भी bastar के कवर कर रहे हैं। अगर आपको ये बातचीत पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ ही शेयर कर सकते हैं वीडियो पसंद आए हो। Thank you.